नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं human immunodeficiency virus पे, जिसे हम शॉर्ट में बोल देते हैं HIV। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि HIV ये एक ऐसा वायरस है जो क्या कर देता है, नाम से क्लियर है, human immunodeficiency virus. तो ये ऐसा वायरस है जो ह्यूमन बॉडी पे अटैक करके उसके इम्यून सिस्टम को पूरी तरह से कमजोर बना देता है। यानी कि उस इंडिविजुअल को जिसको HIV का इन्फेक्शन होता है, उस इंडिविजुअल को पूरी तरह से इम्यूनोडेफिशिएंट बना देता है, राइट। मतलब उसकी इम्यूनिटी को पूरी तरह से डाउन कर देता है, सप्रेस कर देता है, ताकि वो किसी भी इन्फेक्शन के लिए क्या हो जाए, ससेप्टिबल हो जाए, इजीली कोई भी इन्फेक्शन उसको एक्वायर कर सकता है, राइट। तो HIV ऐसा वायरस है, human immunodeficiency virus जिसको हम बोलते हैं, ये ऐसा वायरस है जो आपके इम्यून सिस्टम को कमजोर बना देता है। और इस इन्फेक्शन को होने के बाद, HIV का इन्फेक्शन होने के बाद बहुत सारे इन्फेक्शंस होने के चांसेस रहते हैं, राइट। तो जैसा कि आपको पता है कि ये HIV क्या कॉज करता है, it is the causative agent of AIDS, AIDS, right, acquired immunodeficiency syndrome, clear. तो सिंड्रोम का मतलब है कि बहुत सारी बीमारियां घर कर जाती हैं, राइट। तो HIV का इन्फेक्शन, अ, जिस किसी को हो जाए उसमें बहुत सारे अपॉर्चुनिस्टिक पैथोजन भी क्या कर देते हैं, इन्फेक्शन करते हैं, क्लियर। तो उसमें फंगल इन्फेक्शन, उसमें bacterial infection, viral infection, clear, तो बहुत सारे इन्फेक्शंस हो जाते हैं, राइट। तो HIV की हम यहाँ पे बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं इसके क्लासिफिकेशन की। तो HIV जो आपका है वो एक रेट्रोवायरस है, रेट्रोवायरस यानी कि ये किस फैमिली से बिलोंग करता है, रेट्रोविरिडी फैमिली से बिलोंग करता है। इसकी फैमिली की अगर बात करें तो ये किस फैमिली से बिलोंग करता है, रेट्रोविरिडी। और इसकी सब फैमिली है, सब फैमिली है Lentivirinae, Lentivirinae, and the genus is, genus is Lentivirus, Lenti virus. Clear? तो रेट्रोविरिडी फैमिली से ये आपका वायरस बिलोंग करता है। रेट्रोवायरस इसीलिए बोलते हैं दोस्तों इसको क्योंकि इनकी एक खासियत होती है। रेट्रोविरिडी फैमिली में जितने भी आपके वायरसेस आते हैं इनकी एक ये खासियत होती है कि इनमें एक स्पेसिफिक, एक यूनिक एंजाइम इनमें प्रेजेंट रहता है, that is known as reverse transcriptase. Reverse transcriptase enzyme इसमें प्रेजेंट रहता है, जिसका काम क्या है, ये क्या करता है, आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट करने का काम करता है। क्लियर? जनरली आपने देखा होगा कि जब आपका ट्रांसक्रिप्शन होता है तो ट्रांसक्रिप्शन में क्या होता है, आपका डीएनए है, डीएनए आपका आरएनए में कन्वर्ट होता है, राइट। लेकिन उसका उल्टा अगर हम बोलें रिवर्स, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन में क्या होगा, आपका आरएनए डीएनए में कन्वर्ट होता है। तो ये प्रोसेस में कौन हेल्प करता है आपका, ये एंजाइम, कौन सा, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम। तो रेट्रोवायरसेस में ये एंजाइम आपका प्रेजेंट रहता है। तो HIV भी आपका रेट्रोवायरस है, तो HIV में आपका रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम प्रेजेंट रहता है। और दूसरा पॉइंट क्या है कि HIV आपका एक ऐसा वायरस है, जैसा कि आपको पता है, ये एक आरएनए वायरस है। क्लियर? इसमें सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए प्रेजेंट रहते हैं। Clear? Single stranded RNA present रहता है। और इसी सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए, सपोज it दो कॉपी प्रेजेंट रहती हैं लाइक that, clear? और उसमें साथ में इस आरएनए से क्या अटैच रहता है आपका, ये enzyme, that is reverse transcriptase enzyme. अभी हम इसके पूरी Morphology आपको समझाएंगे, राइट। तो दोस्तों जो ये AIDS, ये जो स्टेज है, एक्चुअली AIDS एक स्टेज है, राइट, जो कि लास्ट स्टेज HIV के इन्फेक्शन में ये लास्ट स्टेज है AIDS की। अगर ये स्टेज आ गई, AIDS की अगर स्टेज आ जाती है, तो फिर आपको पता है कि पेशेंट का बचना जो है बहुत मुश्किल हो जाता है। वो बच तो जाएगा लेकिन उसकी उम्र बहुत कम हो जाती है, कुछ साल तक वो आपका जी सकता है, उसकी उम्र बहुत कम हो जाती है, बहुत सारे इन्फेक्शंस उसकी बॉडी पे घर कर जाते हैं, right, fungal, bacterial, parasital infection, बहुत सारे इन्फेक्शन उसकी बॉडी में घर कर जाते हैं। तो ये ऐसी स्टेज आ जाती है जहाँ पे पेशेंट बहुत ही ज़्यादा इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड हो जाता है, इम्यूनो डेफिशिएंट हो जाता है और उसको किसी भी बीमारी से लड़ने की क्षमता नहीं रह जाती है। क्लियर? तो उस स्टेज को हम बोलते हैं AIDS.
राइट। तो ये बहुत खतरनाक है। अब तक इसका कोई इलाज नहीं मिल पाया है, ना ही इसकी कोई ऐसी ड्रग मिली कि जो वायरस को पूरी तरह से किल कर सके, और ना ही कोई वैक्सीन अभी तक ऐसी बनी है जो इसके इन्फेक्शन से किसी भी इंडिविजुअल को प्रिवेंट कर सके। क्लियर। सिर्फ कुछ ड्रग्स, एंटी रेट्रोवायरल ड्रग्स दी जाती हैं जिससे आप किसी का लाइफ स्पान सिर्फ बढ़ा सकते हैं, राइट। उससे पेशेंट कुछ साल आपका जी सकता है, लेकिन ये नहीं कि उसके अंदर का जो वायरस है वो मर जाए। तो दोस्तों AIDS का जो सबसे पहला केस था वो न्यूयॉर्क में मिला, न्यूयॉर्क यूएसए में, राइट, इन 1981। क्लियर। और इसका जो सबसे पहले आइसोलेशन हुआ, इसको सबसे पहले आइसोलेट किया पाश्चर इंस्टीट्यूट में, जो कि कहाँ है, पेरिस में, राइट। 1983 में इसको सबसे पहले आइसोलेट किया गया था। क्लियर। और AIDS का जो सबसे पहला केस था वो न्यूयॉर्क में 1981 में देखा गया। दोस्तों अगर HIV के टाइप्स की बात करें तो मेनली HIV आपका दो टाइप का होता है, HIV 1 and HIV 2। इन दोनों में डिफरेंस क्या है कि HIV 1 जो आपका है दैट इज मोर पैथोजेनिक, ये आपका क्या है, मोर पैथोजेनिक है, और ये मोस्ट कॉमनली ये AIDS कॉज करता है किन एरिया पे, वैसे तो वर्ल्ड वाइड, वर्ल्ड वाइड में इन्फेक्शन कॉज करता है, और उसके अलावा जो ये ज़्यादा प्रिवलेंट है किस एरिया में है, यूएस में ज़्यादा प्रिवलेंट है। HIV 2 की अगर बात करें तो ये HIV 1 के कंपैरिजन में लेस पैथोजेनिक है, क्लियर। और वेस्टर्न अफ्रीका और साउथर्न एशिया में ये AIDS कॉज करता है। क्लियर। तो जो बहुत कॉमन केसेस देखने को मिलते हैं वो HIV 1 के ज़्यादा देखने को मिलते हैं, यानी कि ये सबसे ज़्यादा कॉमन है। क्लियर। HIV की Morphology की बात करें तो दोस्तों HIV जो आपका है वो स्फेरिकल है, राइट। जैसा कि आप स्ट्रक्चर इसका देख रहे हैं डायग्राम में, तो स्फेरिकल वायरस है और जिसका साइज है 80 टू 110, 80 से 110 नैनोमीटर इसका साइज है, राइट। और ये वायरस जो आपका है एनवेलप्ड है। एनवेलप्ड का मतलब है दोस्तों ये इसकी जो एनवेलप बनी हुई है, it is made up of two parts, one is lipid part and second one is protein part. एक तो लिपिड पार्ट है, दूसरा प्रोटीन पार्ट। तो लिपिड पार्ट तो आपका होस्ट सेल मेम्ब्रेन डिराइव्ड होता है, मींस जब ये होस्ट सेल से बाहर निकलता है, यानी कि रेप्लिकेट होके जब बाहर निकलता है, होस्ट सेल मेम्ब्रेन से बाहर निकलता है, तो उसकी सेल मेम्ब्रेन को साथ लेके चलता है, यानी कि जो उसका लिपिड पार्ट है वो होस्ट की जो सेल मेम्ब्रेन है उससे बना हुआ है, राइट। तो उससे डिराइव्ड है, क्लियर। तो होस्ट सेल मेम्ब्रेन डिराइव्ड है आपका लिपिड पार्ट। दूसरा पार्ट है प्रोटीन पार्ट। प्रोटीन पार्ट जो आपका होता है दोस्तों, डायग्राम पे आप देख रहे हैं, जो लिपिड पार्ट है, this one is the lipid part, ये आपका लिपिड पार्ट है, दिस इज लिपिड, क्लियर। और दूसरा है प्रोटीन पार्ट। प्रोटीन पार्ट जो ये स्पाइक्स आप देख रहे हैं, दिस इज द, ये जो स्पाइक्स, बहुत सारे स्पाइक्स आप जो देख रहे हैं, छतरी की तरह के स्ट्रक्चर, क्लियर, या आप कह सकते हैं mushroom like structures, these are protein part. अब इसमें भी दो तरह के प्रोटीन है, देखिए, राइट। प्रोटीन कौन सा है? ग्लाइकोप्रोटीन है। दो टाइप के ग्लाइकोप्रोटीन्स हैं। एक तो जो आप ग्रीन कलर से देख रहे हैं पेडिकल लाइक स्ट्रक्चर, राइट, या आप कह सकते हैं इसको एंकरिंग स्ट्रक्चर, क्लियर। ये आपका है G P forty one, this is glycoprotein forty one, green जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, क्लियर। और जो ब्लू कलर से छतरी तरह का जो आप देख रहे हैं ब्लू कलर का, दिस इज ग्लाइकोप्रोटीन 120, क्लियर। तो दो ग्लाइकोप्रोटीन से मिलके इसका प्रोटीन पार्ट बना हुआ है, क्लियर। अब अंदर जाएं तो अंदर अगर बात करें तो ये तो वायरल सेल है, क्लियर, वायरल सेल ये बनी हुई है जो ब्लू कलर से आप देख रहे हैं। उसके बाद अंदर की तरफ आए जो ये ब्लैक कलर से आप जो स्ट्रक्चर देख रहे हैं, this is the nucleocapsid which is icosahedral in symmetry. Symmetry कैसी है? इकोसाहेड्रल है, and it is made up of core proteins, core protein से बना हुआ है। और ये किसको इसने कवर किया हुआ है? जीनोम को कवर। न्यूक्लियोकैप्सिड आपका किसको कवर करता है? जीनोम को। अब जीनोम क्या है? देखिए आरएनए। वायरस का जीनोम क्या है? आरएनए। अब आरएनए भी आप दो देख रहे हैं इसमें, two identical copies of single stranded RNA, positive sense का है। आरएनए कैसा है? Positive sense, positive sense single stranded RNA, दो आइडेंटिकल कॉपीज आप देख रहे हैं, क्लियर। इसके अलावा इस आरएनए से आपका अटैच रहता है वायरल एंजाइम्स आपके अटैच रहते हैं, जैसे आपका रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज है, ये जो आप देख रहे हैं ये आपका आरएनए, और ये जो ब्लू कलर से आप डॉट देख रहे हैं this is enzyme reverse transcriptase. और रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज के अलावा कुछ अदर एंजाइम्स भी रहते हैं आपके, जैसे इंटीग्रेज है और प्रोटीएजेस एंजाइम्स आपके प्रेजेंट रहते हैं, क्लियर। तो दिस इज द मैट्रिक्स. ये जो आप पार्ट देख रहे हैं इस सेल और इस न्यूक्लिक एसिड के बीच में, इसको हम बोलते हैं matrix, right. And this is the core या कैप्सिड, जो कि कोर प्रोटीन से बना हुआ है।
क्लियर, न्यूक्लियोकैप्सिड, राइट। तो, अ, एनवेलप की हमने बात की थी। एनवेलप एक तो लिपिड पार्ट से बना, दूसरा प्रोटीन पार्ट से। क्लियर। तो एक तो लिपिड और दूसरा ये दो प्रोटीन जी पी वन ट्वेंटी और जी पी, अ, फोर्टी वन, ये क्या फॉर्म करते हैं? एनवेलप, एनवेलप फॉर्म करते हैं। क्लियर। तो वायरस आपका कैसा है? एनवेलप्ड है। क्लियर। तो ये जो जी पी वन ट्वेंटी आप देख रहे हैं, इसी जी पी वन ट्वेंटी की हेल्प से ये वायरस आपका होस्ट सेल पे अटैच होता है, यानी कि ये टी सेल्स पे अटैक करता है वायरस आपका। एक चीज आप याद रखिए कि HIV जो वायरस आपका, ये आपकी जो इम्यूनोजेनिक सेल्स होती हैं, जैसे टी सेल्स हैं या मैक्रोफेजेज हैं या डेंड्राइटिक सेल्स हैं, ऐसी सेल्स की सरफेस पे ये अटैच होता है। तो वहाँ पे उन सेल्स पे, चाहे मैक्रोफेज है या आपका, अ, डेंड्राइटिक सेल है या C D four, uh, sorry, T cells हैं, उनकी सरफेस पे C D four plus molecules present रहते हैं। C D four plus molecules आपके प्रेजेंट रहते हैं। तो ये जी पी वन ट्वेंटी इन्हीं सी डी फोर प्लस, अ, मॉलिक्यूल से क्या होता है? बाइंड होता है, अटैच होता है। क्लियर। अब बात करते हैं कुछ, अ, जीन्स की, HIV genes की। तो HIV genes दो टाइप के होते हैं, एक तो स्ट्रक्चरल, दूसरे non structural HIV genes. Structural genes आपके तीन हैं, गैग, पॉल एंड एन्व। और नॉन स्ट्रक्चरल आपके सिक्स होते हैं या इससे ज़्यादा भी होते हैं। अ, HIV वन की अगर बात करें तो HIV वन में मेनली सिक्स टाइप्स के नॉन स्ट्रक्चरल जीन्स होते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं स्ट्रक्चरल जीन्स की, तीन हैं, gag, pol and env. Gag जो जीन है ये एनकोड करता है, अ, for core and shell of the virus. Core और सेल, अ, को ये एनकोड करता है गैग जीन, राइट। और इसको एक्सप्रेस करते हैं पी फिफ्टी फाइव से। क्लियर। प्रीकर्सर प्रोटीन फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव का मतलब है इसका मॉलिक्यूलर वेट। मॉलिक्यूलर वेट को दोस्तों किलो डाल्टन में मेजर किया जाता है, किलो डाल्टन में। क्लियर। तो अगर इसकी बात करें पी फिफ्टी फाइव की, तो ये प्रीकर्सर प्रोटीन है जिसका मॉलिक्यूलर वेट है fifty five kilo daltons. Clear, right. और पी फिफ्टी फाइव, अ, को क्लीव किया गया है, यानी कि इसको तोड़ के अगर हम इसका ब्रेकडाउन करें तो तीन, अ, प-, अ, प्रोटीन, स्ट्रक्चरल प्रोटीन सामने आते हैं। एक तो पी सेवनटीन, दूसरा P twenty four and P fifteen. P seventeen आपका इट कॉन्स्टिट्यूट द मैट्रिक्स और सेल एंटीजन। ये किसके लिए कोड करता है, अ, यानी कि ये किससे बना है, इट कॉन्स्टिट्यूट, ये किसको बनाता है, अ, आपका, अ, मैट्रिक्स या फिर सेल एंटीजन।
क्लियर। और पी ट्वेंटी फोर और P fifteen, they constitute, the core antigen, core antigen, right. Pol gene की अगर बात करें तो पॉल जीन आपके तीन हैं, they constitute, uh, P thirty two, P fifty one and P sixty six. Pol gene की अगर बात करें तो पॉल जीन आपका एनकोड करता है किसको, वायरल एंजाइम्स को। क्लियर। वायरल एंजाइम अब आपको पता है कि तीन तरह के वायरल एंजाइम है, एक तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, दूसरा इंटीग्रेज और तीसरा प्रोटीएजेज है। तो पी थर्टी टू आपका ये एनकोड करता है इंटीग्रेज एंजाइम को और P fifty one for, uh, reverse transcriptase enzyme. Clear. Third gene is env gene which encode for, नाम से क्लियर, एन्व, एनवलप, ये एनवलप को एनकोड करता है। क्लियर। और जिसमें आपके, अ, दो, जो दो प्रोटीन से बना हुआ है, एक तो ग्लाइकोप्रोटीन 120 और दूसरा ग्लाइकोप्रोटीन 41। तो ये जो जीपी 120 है ये हेल्प करता है अटैचमेंट में, यानी कि जीपी 120 की ही हेल्प से जो वायरस है आपका वो हमारे होस्ट, होस्ट सेल पे, होस्ट सेल की सरफेस पे C D four, uh, sorry, C D four plus molecule से बाइंड होता है। क्लियर। और जो जीपी फोर्टी वन है इसको हम बोलते हैं fusion protein, right, this is fusion protein. तो बाइंडिंग के बाद जब आपका GP one twenty C D four plus molecule से बाइंड हो जाता है, उसके बाद फिर ये जो जीपी फोर्टी वन है फ्यूजन का काम करता है, यानी कि उस सेल मेम्ब्रेन को फ्यूज करके वायरस आपका इजीली कहाँ एंटर करता है, होस्ट सेल के अंदर एंटर करता है। तो उसके फ्यूजन में हेल्प करती हैं आपकी जीपी फोर्टी वन प्रोटीन्स। क्लियर। ये तो स्ट्रक्चरल, अ, जीन्स की बात हुई, right. Now the non structural genes. Non structural genes वैसे मेनली सिक्स होते हैं HIV वन के केस में, जो कि कौन कौन से आपके टेट है, नेफ, रिव, विफ, वीपीयू एंड वीपीआर। तो दे रेगुलेट वायरल रेप्लिकेशन। ये जो नॉन स्ट्रक्चरल आपकी प्रोटीन्स हैं ये वायरल रेप्लिकेशन को रेगुलेट करते हैं। Clear. That's why they are also known as regulatory genes, right. In six के अलावा HIV टू में आपका वीपीएक्स भी प्रेजेंट रहता है, ये HIV वन में प्रेजेंट नहीं रहता, ये, अ, HIV टू में प्रेजेंट रहता है। क्लियर। तो ये वीपीआर की तरह का होता है वीपीएक्स, और इसके अलावा आपके एलटीआर भी प्रेजेंट रहता है, लॉन्ग टर्मिनल रिपीट। क्लियर।
HIV के डिसइंफेक्शन की अगर बात करें कि किस तरह से आप HIV को HIV को डिसइंफेक्ट कर सकते हैं या इनएक्टिवेट कर सकते हैं, तो कुछ केमिकल्स को यानी कि केमिकल मेथड आप यूज कर सकते हैं। जैसे एथेनॉल है, 50% इथेनॉल से आप HIV को किल कर सकते हैं, राइट, यानी कि डिसइंफेक्ट कर सकते हैं। ऐसे ही आइसोप्रोपेनॉल है, 35% आप यूज करेंगे। लाइजोल है 0.5% फॉर 10 मिनट, 10 मिनट तक आप लाइजोल से अगर ट्रीट करेंगे किसी भी सरफेस या किसी आर्टिकल को, तो वहां पे आपका अगर HIV virus प्रेजेंट है तो वो इजीली आपका क्या हो जाएगा, डिसइंफेक्ट हो जाएगा। ऐसे ही paraformaldehyde 0.5% for 10 minute and hydrogen peroxide 0.3% for 10 minute. और हीटिंग मेथड से भी आप आ, सीरम को आ, आप क्या कर सकते हैं, इनएक्टिवेट कर सकते हैं। सीरम पे HIV virus को आप इनएक्टिवेट कर सकते हैं। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, सीरम को 55 डिग्री सेल्सियस तक आप हीटिंग प्रोवाइड कराएंगे सीरम को फॉर 10 मिनट। क्लियर? तो इस तरह से हम उसको इनएक्टिवेट कर सकते हैं और ये जो केमिकल्स आपको बताए गए इनकी हेल्प से आप डिसइंफेक्ट कर सकते हैं, डिसइंफेक्शन, राइट। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे HIV के की पैथोजेनेसिस और उसकी क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस को हम डिस्कस करेंगे आने वाली वीडियो पे। तो बने रहिए, ज़्यादा डिटेल में जानने के लिए बने रहिए चैनल के साथ और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। पहली बार है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन ताकि आपको मिलती रहे। Thank you very much.